I am so happy कि आज के इस वीडियो में हम दोबारा से एक अनयूजुअल टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं, जिसके बारे में हमने कभी अपने स्कूल में बात नहीं की, कभी कॉलेज में बात नहीं की, कभी अपनी मदर से बात नहीं की, कभी अपनी दीदी से बात नहीं की। लेकिन मुझे लगता है कि इस बारे में बात होनी ज़रूरी है कि क्यों कोई एक दूसरा है जो हमेशा ही अच्छा लगता है, उसका style हमें इतना फैसिनेट करता है कि जब भी हम उसकी तरफ देखते हैं हम उसकी तरह बनना चाहते हैं। ऐसी क्या चीज़ें हैं जो वो कर रहे हैं जिससे वो हमेशा ही अच्छे लगते हैं। Why she is looking better than me always. और मैं हूं आपकी Stylist विनी और आप देख रहे हैं TheHopeStory. Why she looks better than me? Because she repeats her outfits with tricks. हम लोग हमेशा अपने किसी भी एक कपड़े को एक ही तरीके से पहनते हैं, यानी कि मान लीजिए जैसे कि मैंने कोई अनारकली खरीदा और उसके साथ मैंने मैचिंग अपने एक इयररिंग्स खरीद लिए, एक उसके साथ हैंडबैग ले लिया और जब भी मैं उस अनारकली को पहनती हूँ उसी के साथ पहनती हूँ। तो मैंने उस style को बहुत ही लिमिटेड कर दिया क्योंकि मैं एक्सपेरिमेंट ही नहीं कर रही हूँ अपने style को अपग्रेड करने के लिए। लेकिन जो लोग हमसे बेटर नज़र आते हैं ये हेंस प्रूव्ड है कि वो बहुत एक्सपेरिमेंट करते हैं अपनी आउटफिट्स के साथ। आपको अपनी एक ही ट्राउज़र को, एक ही शर्ट को, एक ही कुर्ता को मल्टीपल गारमेंट्स के साथ हमेशा style करते रहना चाहिए। ये एक ऐसा ट्रिक है जो आपके पुराने कपड़ों को भी reuse करने में मदद करता है और जो आपका style है वो भी हमेशा फ्रेश नज़र आता है और आपको भी एक हैप्पी फीलिंग होती है कि मैं अपने कपड़ों को भी reuse कर रही हूँ और उन्हें अलग-अलग तरीकों से रीस्टाइल कर रही हूँ। तो जो लोग आपसे बेटर लग रहे हैं वो इस ट्रिक को अपना रहे हैं, तो आपको भी इस आर्ट को सीखना होगा और अपने एक गारमेंट को मल्टीपल गारमेंट्स के साथ style करना होगा। आप ज़रूरी नहीं है हर बार अच्छे से ऐसा कर पाएँ, लेकिन अगर आप करने का ही रिस्क नहीं लेंगे तो आपको नहीं पता चलेगा कि एक सिंपल गारमेंट भी कितने ज़्यादा तरीकों से style हो सकता है। वैसे इस चैनल के ऊपर मैंने बहुत सारे ऐसे videos बनाए हैं जिनमें मैंने दिखाया है कि एक ही गारमेंट पीस को आप कितने तरीकों से style कर सकते हैं। और अगर आपको ऐसे videos अच्छे लगते हैं तो ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। मैं और भी ऐसे videos बनाना चाहूँगी जिससे आपको अच्छे एग्जाम्पल्स जो हैं मिल सकें। Because she takes care of her nails like her face. हम भूल जाते हैं अपने नेल्स का, अपने हाथों का, अपने पैरों का ध्यान रखना। हम सिर्फ अपने चेहरे के ग्लो पर ही काम करते रहते हैं, लेकिन आपको समझना होगा कि आपके जो नेल्स हैं, आपके जो हैंड्स हैं, वो एक अलग किस्म की भाषा बोलते हैं। यानी कि जब मैं आज ये वीडियो बना रही हूँ तो मेरे हैंड्स भी मेरी बातों के साथ साथ मूव कर रहे हैं और आप इसको देख रहे हैं। तो अगर मेरे हैंड्स में एक चिप नेल पेंट लगा हुआ है या मेरे हाथ अच्छे तरीके से क्लीन नहीं है तो डेफिनेटली ये मेरे लिए एक अच्छा इंप्रेशन नहीं क्रिएट करेंगे आपके ऊपर। तो जितना ध्यान आप अपने फेस के ऊपर देती हैं, उतना ही ध्यान आपको अपने हाथ पैरों के नेल्स पर भी देना है और वो लोग जो आपसे बेटर नजर आ रहे हैं वो ऐसा कर रहे हैं because she knows the power of hair styling. आपको डिफरेंट डिफरेंट हेयर स्टाइल्स जो हैं ज़रूर ट्राई करने चाहिए, क्योंकि जब आप बालों को अलग-अलग तरीकों से style करते हैं तो वो भी आपके style में एक नयापन लेकर आते हैं। अगर आप एक ही हेयर style को सालों तक करते रहेंगे और ये कहेंगे कि ये मेरा सिग्नेचर style है, तो ये बिल्कुल गलत सोच है। आपका सिग्नेचर style वक्त के साथ अपग्रेड होना चाहिए, क्योंकि आप भी रोज़ बदल रहे हैं, लेकिन आपको बेटर होना है डे बाय डे, यानी कि आपको बनना है अपना बेस्ट वर्जन। तो आपको हेयर स्टाइल्स पर भी एक्सपेरिमेंट करने चाहिए और वो लोग जो आपसे बेटर नज़र आ रहे हैं वो अपने हेयर कट्स पर ध्यान दे रहे हैं, अपने हेयर का ज़्यादा ध्यान रख रहे हैं, different different hair styles try कर रहे हैं, इसलिए आपको उनका style बेटर नज़र आ रहा है। तो अगर आप ऐसा नहीं कर रही हैं आज तक, तो ये वो टाइम है कि आप ऐसा कर कर देखें। Because she understands the value of body language and mannerism. और ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके ऊपर मैंने देखा है फीमेल्स बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देती हैं। जैसा कि आपने देखा होगा इस चैनल के ऊपर बहुत सारे व्यूज़ आते हैं haul videos पर। आप shopping करना चाहते हैं, नए-नए रोज़ कपड़े देखना चाहते हैं, लेकिन जब मैं बनाती हूँ वीडियो ऐसी चीज़ों के ऊपर, ऐसे टॉपिक के ऊपर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी एक अच्छी आउटफिट के साथ-साथ कि आपको किस तरीके से अपने style को अपग्रेड करना है, आपको अपना बॉडी लैंग्वेज कैसे रखना है, आपको अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे इंप्रूव करनी है, तो उन videos के ऊपर कम व्यूज आते हैं, जो कि ये साबित करते हैं कि आप अभी तक नहीं समझ रहे हैं इस इंपॉर्टेंस को कि एक अच्छी आउटफिट के साथ-साथ ये बहुत ज़रूरी है कि जो आपकी बॉडी लैंग्वेज हो उस आउटफिट में वो भी अच्छी हो, पॉजिटिव हो, स्ट्रॉन्ग हो, जो आपका अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करे। और जहां बात है मैनरिज्म की, तो मैनर्स हमें हमारे स्कूल और कॉलेज में नहीं सिखाए जाते, आपको अपने मैनरिज्म पर भी काम करना होगा। हमें जब भी किसी स्ट्रेंजर से बात करनी है तो किस तरीके से करनी है, हमें अपनी आईज में किस तरीके से एक वार्मथ है जो रखनी है, अपनी फेस के ऊपर स्माइल रखनी है। एंड बिलीव मी, वो सारी फीमेल्स जो आपको क्लासी नजर आती हैं वो इन सब चीज़ों की मास्टर हैं। तो, तो आपको भी इन सब चीज़ों के ऊपर काम करना है और एक अच्छी बॉडी लैंग्वेज को जो है डेवलप करना है, जिससे पहली बार में आपका जो इम्प्रेशन है वो एक क्लासी women का हो। Because she smells good. और जो लोग बहुत ही अच्छी स्मेल लेकर आते हैं उन्हें हम ज़्यादातर भूलते नहीं हैं। तो आप आउटफिट कितनी भी अच्छी पहन सकती हैं, आपकी बॉडी लैंग्वेज भी अच्छी हो सकती है, करेक्ट हो सकती है, लेकिन ये भी इंपॉर्टेंट है कि आपके पास से एक भीनी भीनी खुशबू आए, एक ऐसी खुशबू कि लोग सिर्फ आप ही के साथ बैठना पसंद करें, आपसे बात करना पसंद करें। और इसके लिए आपको क्या करना है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए आप एक अच्छा परफ्यूम ले सकती हैं, बॉडी मिस्ट का इस्तेमाल कर सकती हैं, एक अच्छे बॉडी वॉश में इन्वेस्ट कर सकती हैं।
Because she values herself. और हम सब लोग ही अपने आप को बहुत अंडर वैल्यू करते हैं। जब हम शीशे के सामने अपने आप से बात करते हैं तो सबसे पहले अपनी बॉडी को कोसते हैं कि हम मोटे होते जा रहे हैं, अपने बालों को कोसते हैं कि वो झड़ते जा रहे हैं, अपनी स्किन को पास से जाकर देखते हैं और ये सोचते हैं कि रिंकल्स कहाँ से आ रहे हैं। तो कुछ भी इसमें पॉजिटिव नहीं है और ऐसा कुछ भी नहीं है जो हमारी लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड करता है। तो सबसे पहले तो हमें अपने आप को वैल्यू करना है, हमें अपनी बॉडी से प्यार करना है, अपनी स्किन से प्यार करना है, अपने बालों से प्यार करना है, हमें अपने आप को वैल्यू करना है उस तरीके से जैसे हम वैल्यू करते हैं उन चीज़ों की या उन लोगों की जिनकी हम कद्र करते हैं। और ऐसा मैं किस तरीके से करती हूँ वो मैं आपको अपना ट्रिक आज बता देती हूँ। मैं अपने आप को ट्रीट करती हूँ एक छोटी बहन की तरह। जब भी मैं किसी ऐसी सिचुएशन में होती हूँ जहाँ मैं अपने आप को अंडर वैल्यू कर रही होती हूँ, अपने आप को कोस रही होती हूँ या अंडर कॉन्फिडेंट फील कर रही होती हूँ, तो मैं अपने आप को ऐसे ट्रीट करती हूँ, अपने आप से ऐसे बात करती हूँ जैसे मैं अपनी बेटी से या मैं अपनी छोटी बहन से बात कर रही हूँ कि विनी टेक इट ईजी, ये टाइम भी निकल जाएगा, आ, ये तुमसे आज नहीं हो पाया कल हो जाएगा, तुम्हें थोड़ी और मेहनत करनी चाहिए। अगर मैं किसी आउटफिट में अच्छी नहीं लगती हूँ तो भी मैं अपने आप से बात करती हूँ कि इसमें ये कमी है, तुम्हें इसे डिफरेंट तरीके से एक्सेसराइज करना चाहिए, या आई थिंक फोटोग्राफ की लाइटिंग अच्छी नहीं है, तुम्हें अच्छी लाइट में फोटोग्राफ खींचनी चाहिए। और इस तरीके से मैं अपने आप को हैंडल करती हूँ बहुत ही पोलाइटली, और मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं गुस्से में अपने आप से बात ना करूँ, नेगेटिविटी के साथ अपने आप से बात ना करूँ। और ये बहुत एक आसान तरीका है अपने आप को वैल्यू करने का, क्योंकि हमारे आसपास के लोग तो शायद ऐसा नहीं करेंगे। हमें अपनी वैल्यू खुद करनी है सबसे पहले, अगर हम चाहते हैं कि दूसरे हमारी वैल्यू करें, और वो लोग जो आपसे बेटर नज़र आ रहे हैं वो ऐसा कर रहे हैं, because she is trying to learn each and every day. और लर्निंग से मेरा मतलब ये है कि हर रोज़ कुछ नया सीखना है, कलर्स के बारे में, आउटफिट्स के बारे में, अपने आप को बेटर style करने के बारे में, अपने आप को कैसे कैरी करना है, बात कैसे करनी है, बॉडी लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए। और इन सब का रिलेशन बिल्कुल भी आपकी एजुकेशन से नहीं है, इस सब का रिलेशन आपके स्टेटस से नहीं है, इस सब का रिलेशन सिर्फ आपके माइंड से है कि आपके अंदर कितनी चाह है कुछ नया सीखने की। मैंने बहुत सारे ऐसे लोग भी देखे हैं जिनके पास बहुत सारा पैसा है, लेकिन वो कुछ भी shopping करने के अलावा नया नहीं सीख रहे हैं अपनी ज़िंदगी में। और मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानती हूँ जिनके पास बहुत सारे पैसे नहीं हैं, रिसोर्सेज भी नहीं हैं, लेकिन उनके पास हर रोज़ कुछ बताने के लिए नया है, कुछ सीखने के लिए नया है, और उसे सीखने के बाद बहुत एक्साइटमेंट है उसको बताने की भी, उसे सिखाने की भी। तो अपने अंदर सीखने की जो लगन है उसको हमें डेवलप करना है। जो लोग भी मुझे पर्सनलाइज सेशंस के लिए ज्वाइन करते हैं उन सब के अंदर मैंने ये चीज़ देखी है कि वो सीखना चाहते हैं, और ये ही मुझे उन सब की सबसे अच्छी बात लगती है कि वो मेरे पास आते हैं, उन्हें ये लगता है कि मैं उन्हें कुछ सिखा सकती हूँ, वो मुझे इस काबिल समझते हैं और मैं भी उन लोगों से जो मेरे मेंटोर्स हैं उनसे कुछ सीखना चाहती हूँ हर रोज़, जिससे मैं बेटर बन सकूँ। और जैसा कि कहते हैं ना कि ज्ञान को लिमिटेड नहीं करना चाहिए। अगर आपने कुछ नया सीखा है तो उसे अपनी बहन को सिखाइए, बेटी को सिखाइए, बेटे को सिखाइए और सबकी हेल्प कीजिए अपने आप को अपग्रेड करने के लिए। और जो लोग भी लग रहे हैं आपसे ज़्यादा क्लासी, वो सब ये कर रहे हैं। आई होप मेरा आज का ये वीडियो आपको दे गया होगा एक ऐसा रिमाइंडर जो कि बहुत ज़रूरी था। और आज से ही आप शुरू करने वाली हैं अपने पर्सनल सिग्नेचर style की जर्नी। और अगर आप सीरियस हैं अपने style को अपग्रेड करने के लिए तो आप मुझे और मेरी टीम को भी ज्वाइन कर सकते हैं और इन सब की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। कुछ स्टाइलिंग इंस्पिरेशन के लिए आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, मेरा हैंडल है TheHopeStory ऑफिशियल। और अगर मेरा आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ये मेरे लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें मुझे एनकरेज करने के लिए। और मैं मिलूंगी एक नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। Till then keep going and keep growing.